Welcome everyone, ITI training officer TO का जो Test series में बना रहा हूँ मैथ ड्राइंग टेट के अंतर्गत, उसका ये पार्ट टू है। इसमें हम कार्य, ऊर्जा, शक्ति, वेग और त्वरण और चाल से संबंधित प्रश्न करेंगे। इससे पहले एक और टेस्ट मैं बना चुका हूँ जिसमें मैंने मटेरियल साइंस पर काफ़ी सारे Objective Question कराए हुए हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप मटेरियल साइंस पर आधारित वस्तुनिष्ठ प्रश्न देख सकते हैं। चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? दस की घात दो अर्ग, दस का घात चार अर्ग, दस का घात सात अर्ग और दस का घात तीन अर्ग। तो आपको याद रखना है जो एक जूल होता है आपका वो दस की घात सात अर्ग्स के बराबर आपका होता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक किलोग्राम में कितने न्यूटन होते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है नौ सौ इक्यासी newton, ninety eight point one newtons, nine point eight one newtons, zero point nine eight nine eight one newtons. तो जो एक किलोग्राम है उसमें आपका होता है नाइन पॉइंट एट वन न्यूटन्स। तो ऑप्शन नंबर सी ही आपका राइट हो जाएगा। और यदि एग्जाम में पूछ ले कि एक न्यूटन में कितने किलोग्राम होते हैं तो आपको याद रखना है जीरो दशमलव एक जीरो एक के जी होते हैं आपके एक न्यूटन में। आपको ये फैक्ट भी याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि कोई राशि केवल परिमाण या आकार अकेले रखे तो उसे क्या कहलाता है? ऑप्शन दिया हुआ है गति, वेग, अदिश राशि, सदिश राशि। तो जो आपका केवल परिमाण या आकार रखता है तो उसको हम बोलते हैं अदिश राशि। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी वस्तु में परिमाण या वेग, परिमाण और वेग दोनों हों तो उसे क्या कहा जाता है? गति, वेग, सदिश राशि और अदिश राशि। तो जिसमें परिमाण और वेग दोनों हों उसको हम बोलेंगे, डायरेक्शन हो आपका और मैग्नीट्यूड हो तो उसको हम बोलते हैं सदिश राशि, और जिसमें केवल आपका परिमाण हो उसको हम बोलते हैं अदिश राशि। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गति का सूत्र क्या है? What is the formula of speed? तय की गई दूरी बटा समय, निश्चित दिशा में तय की गई दूरी बटा समय, वेग में परिवर्तन बटा समय, संवेग में परिवर्तन बटा समय। तो हम जानते हैं जो स्पीड होता है हमारा वो क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी कि तय की गई दूरी बटा समय, distance covered upon time. Option number पहला आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गति की इकाई क्या है? तो आपको बताना है गति की इकाई क्या है। तो गति का इकाई हमारा होता है मीटर पर सेकंड। ऑप्शन देख लेते हैं, पहला ही ऑप्शन है आपका, ऑप्शन नंबर पहला मीटर पर सेकंड, यही राइट हो जाएगा।
थोड़ा सा और जानकारी मैं आपको दे दूं, मैं एक Practice SET भी बनाता हूं जिसमें आपको पता ही होगा कि पचहत्तर क्वेश्चन आपके होने वाले हैं वस्तुनिष्ठ से, जिस ट्रेड का आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, जैसे math drawing, refrigeration, air condition, fitter, electrician, COPA, जिस भी ट्रेड का आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। पच्चीस क्वेश्चन हर ट्रेड में कॉमन होने वाले हैं, विज्ञान, गणित, सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान और बेसिक कंप्यूटर ज्ञान। तो सेम इसी पैटर्न पर आधारित मैं Practice SET भी बनाता हूं। तो एक Practice SET देकर आप अपना प्रिपरेशन भी चेक कर सकते हैं और ये आपको बहुत फुल हेल्पफुल होगा टीओ के एग्ज़ाम में। तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप यह टेस्ट दे सकते हैं। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल एग्ज़ाम Radius को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे आगे जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं ट्रेनिंग ऑफिसर का या मैथ और ड्राइंग का, तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और जो मैथ ड्राइंग ट्रेड है हमारा, जिसका अभी हम क्या कर रहे हैं, वर्कशॉप कैलकुलेशन के अंतर्गत Objective Question पढ़ रहे हैं, इसके लिए मैंने ड्राइंग के अंतर्गत एक से लेकर सात तक लेक्चर बनाए हुए हैं, जिसमें ड्राइंग का काफ़ी सारा सिलेबस हमने कवर किया हुआ है। तो चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट बना दिया गया है, चैनल पर चले जाएं आप तो प्लेलिस्ट पर जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं भी लिंक दे दूंगा, तो वहां से भी आप वीडियो देख सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, यदि कोई वस्तु अपने परिवेश के संबंध में अपनी स्थिति को बदलता है तो उसे क्या कहा जाता है? वस्तु का विराम में होना, नहीं ये गलत है। वस्तु का गति में होना, लेकिन ये भी गलत है। स्पीड या गति या वेग। तो जब कोई वस्तु क्या होती है, अपना परिवेश में संबंध में स्थिति बदलता है तो उसको हम बोलते हैं, उसको हम बोलेंगे वेलोसिटी, वेग। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी वस्तु के त्वरण की इकाई क्या है? जितनी भी आप, जैसे चाल हो गया, दूरी हो गया, समय हो गया, इन सब का आपको कार्य ऊर्जा शक्ति सबका जो है यूनिट तैयार कर लेना है। एक या दो क्वेश्चन आपका सीधा सा यूनिट से रहने वाला है। तो जो त्वरण का इकाई होता है, ऑप्शन दिया हुआ है metre per second, metre per second square, metre per minute और मी, मीटर पर मिनट स्क्वायर। तो जो त्वरण का एसीलरेशन का आपका यूनिट होता है वो होता है metre per second square. Option number B आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक कार का त्वरण क्या होता है यदि कार की गति एक मिनट में 25 किलोमीटर प्रति घंटा से बढ़कर 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाता है? आपको बताना है त्वरण क्या होगा। तो ऐसे क्वेश्चन को हम बहुत आसानी के साथ बनाएंगे। सबसे पहले जो डिफरेंस हम लिख लेंगे क्या है स्पीड का, तो 25 से 40 हो रहा है आपका, तो कितना डिफरेंस है 15 किलोमीटर पर घंटे का। अब इसको हम मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का गुणा कर देंगे, और उसके बाद एक मिनट में कितना हो रहा है, ये परिवर्तन हो रहा है, तो एक मिनट में होते हैं हमारे साठ सेकंड, तो साठ से हम इसका भागा और कर देंगे और इसको हम हल कर देंगे। तो ये पंद्रह चौको साठ, नीचे चार मिल जाएगा, ऊपर एक मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका एक गुणा पाँच पाँच हो जाएगा, पाँच बटा बहत्तर आपको मिल जाएगा। तो जब इसको आप हल करोगे तो आपको मिल जाएगा जीरो दशमलव जीरो छः नौ metre per second. Option number C आपका राइट हो जाएगा। यदि आपको अभी समझ में नहीं आया तो वीडियो बैक करके आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको स्पीड का अंतर लिख लेना है, पंद्रह हो जाएगा, और फिर जब हम किलोमीटर पर घंटा को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं तो पाँच बटे अठारह का गुणा करेंगे, और एक मिनट में ये स्पीड चेंज हो रहा है तो एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो साठ से और हम इसमें भागा कर देंगे तो पाँच बटे बहत्तर मिल जाएगा। इसको जब आप हल करोगे तो दशमलव जीरो छः नाइन मीटर पर सेकंड आपको मीटर पर सेकंड स्क्वायर मिल जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पचास किलोमीटर पर घंटा के वेग से चलने वाली कार को पैंतालीस सेकंड में विराम में लाया जाता है, इसका मंदन ज्ञात कीजिए। सेम वही करना है आपको, पचास दिया हुआ है और मंदन में लाया जाता है मतलब जीरो हो जाता है। तो जो पचास किलोमीटर पर घंटा है आपका, इसको पहले आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पंद्रह बटे अठारह का गुणा करेंगे और इसके बाद बोला गया है पैंतालीस सेकंड में होता है तो पैंतालीस का और भागा कर देंगे आप। तो पैंतालीस से पचास को कैंसिल करेंगे तो यहाँ दस और यहाँ नौ। इसी तरह आप अठारह को दस से कैंसिल करेंगे तो इधर पाँच और इधर नौ, तो ये पचम पच्चीस बटा इक्यासी हो जाएगा। तो जब इसको आप हल करोगे तो आपको मिल जाएगा दशमलव तीन zero metre per second square. Option number B आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? ऊर्जा, शक्ति, त्वरण और बल। तो किसी वस्तु के कार्य करने की जो क्षमता होती है उसको हम बोलते हैं ऊर्जा, और कार्य करने की जो दर होती है आपको उसको हम बोलते हैं शक्ति। तो आपको ये बेसिक सा डिफरेंस है, याद रखना है। कार्य करने की क्षमता यदि पूछा जाए तो आंसर राइट हो जाए आपका, हो जाएगा एनर्जी या ऊर्जा। और यदि आपको दर पूछा जाए कि कार्य करने की दर को क्या कहते हैं तो आप राइट आंसर टिक कर देंगे पावर और शक्ति। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा क्षमता पूछा गया है ऊर्जा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शक्ति आउटपुट और शक्ति इनपुट का अनुपात क्या होता है? ऑप्शन दिया हुआ है कार्य, ऊर्जा, क्षमता, त्वरण। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा एफिशिएंसी, दक्षता। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। आप जानते हैं आउटपुट अपॉन इनपुट क्या होता है आपका, एफिशिएंसी होता है। तो आपको ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
मैट्रिक प्रणाली में एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? यदि मैट्रिक प्रणाली में आपसे पूछा जाए हॉर्स पावर तो होते हैं सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच, ये याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिटिश प्रणाली में एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो यदि ब्रिटिश प्रणाली पूछा जाए तो ऑप्शन नंबर सी सात सौ छियालीस वाट आपको टिक करना है। ये दोनों आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक घंटे में कितना कार्य होता है यदि एक पंप एक मिनट में 200 मीटर की ऊंचाई तक 100 लीटर पानी उठा सकता है? आपको दिया हुआ है कि एक मिनट में 200 मीटर ऊंचाई तक 100 लीटर पानी उठा लेता है और पूछा हुआ है एक घंटे में, तो आप क्या करेंगे, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं 60। तो जो एक मिनट का हमें दिया हुआ है उसमें आप 60 का गुणा कर देंगे तो 200 गुणा 100 लीटर पानी उठाता है। और अब पूछा हुआ है एक घंटे में, ये एक मिनट का है तो इसमें हम 60 का और गुणा कर देंगे। तो जब आप 200 का 100 में गुणा करोगे तो आपको मिल जाएगा 20,000, और जब इसका आप 60 में गुणा और करोगे तो आपको मिल जाएगा 12 लाख। एक दो तीन चार और ये पाँच, ये 12 लाख हो गया। इसको हम क्या लिख सकते हैं, 12 गुणा दस की घात पाँच के जी पर मीटर। तो ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। यहाँ पर ये जो टॉपिक है आपका कार्य, ऊर्जा, वेग, त्वरण, इसके सारे के सारे जो ऑब्जेक्टिव समाप्त होते हैं। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि 15 में से कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.